हेलो गाइस, कैसे हैं आप? आशा करता हूँ अच्छे होंगे। सो गाइस, अपना और अपने फैमिली का ख्याल रखना और इसने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया guys, please subscribe my channel for latest share market video. अब मैं Telegram चैनल से जुड़ सकते हैं जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा। और क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करके जो भी आपकी क्वेरी हो डायरेक्टली मुझसे पूछ सकते हैं। सो गाइस, हम इस वीडियो में बात करेंगे Alok Industries लिमिटेड, जो कि जबरदस्त कंडीशन में आज की बात करें तो 6% के आसपास आज आपको जंप इसमें देखने को मिला था। आज जैसे ही मार्केट बंद हुई 21.5 रुपए के आसपास ये अभी बंद हुआ था। तो गाइस, इसके आज के हाई की बात करें 21 रुपये 90 पैसे इसका आज का हाई है। इसके आज के लो की बात करें तो 20 रुपये 60 पैसे इसका आज का लो है। 52 वीक हाई की बात करें तो 58 रुपये 50 पैसे इसका 52 वीक हाई है। लो की बात करें तो 5 रुपये 30 पैसे इसका 52 वीक लो है। मैक्सिमम की बात कर लेते हैं तो गाइज मैक्सिमम की बात करें तो जो इसका 52 वीक हाई है वही इसका मैक्सिमम है और रिलीज हुआ था, ये आपको भी पता है। जैसे ही रिलीज हुआ था ये अपर सर्किट पे लॉक होता होता और ये जो इसका 52 वीक हाई है वहाँ तक चला गया था। और चीज़ें काफ़ी अभी एट प्रेजेंट जो चीज़ें हैं वो काफ़ी स्टेबल नज़र आ रही हैं। इवन अगर इसके एनालिसिस को चेक करें तो आप खुद देख सकते हैं कि इसमें काफ़ी सारी स्ट्रेंथ भी इवन है। अगर बात करें स्ट्रेंथ की तो stock passes majority of CANSLIM investment criteria, bullish reversal, increasing revenue every quarter for the past 2 quarters, company able to generate net cash, improving net cash flow for last 2 years, book value per share improving for last 2 years, company with zero promoter pledge. Foreign investors की बात करें तो यहाँ पर जो होल्डिंग है वो इंक्रीज हुई है और काफ़ी बड़ी होल्डिंग यहाँ पर इंक्रीज हुई, जो होल्डिंग है शेयर होल्डिंग वो इंक्रीज हो रही है। एंड अपार्ट फ्रॉम that अगर बात करें वीकनेस की, inefficient use of capital to generate profit, ROC declining in the last 2 years, degrowth in revenue and profit, decline in net profit with falling profit margin quarter on quarter, low Piotroski scores, company is weak financials, major fall in TTM net profits. And opportunities की बात करें तो positive breakout, second resistant and highest recovery from 52 weeks low, जो कि काफ़ी नीचे था, and stock with low P. And apart from that अगर थ्रेट की बात करें तो red flag, large swings between profit and loss. So red flag, firm link to ongoing regulatory investigation and legal cases, upcoming result for Nifty 500 with declining share price over the week, profit to loss companies, increasing trend in non-core incomes. So apart from that आज की बात करें तो आप खुद देख सकते हैं कि कितनी बड़ी बाइंग यहाँ पर आपको दिख रही है। इवन आफ्टर जो मार्केट की सिचुएशन थी मॉर्निंग में काफ़ी ख़राब थी और अराउंड 400 से 500 पॉइंट आज दोबारा से डाउनफॉल मार्केट में देखने को मिला था। जैसे जैसे मार्केट बंद होता गया दोबारा से सिचुएशन काफ़ी बेटर हो गई थी और 200-300 पॉइंट के आसपास प्लस में रहा था। बट यहाँ पर काफ़ी जो कि मॉर्निंग से ही काफ़ी मोटी बाइंग यहाँ पर आपको देखने को मिल रही है। So guys apart from that अगर बात करें इसके जो सेंटीमेंट की तो सेंटीमेंट काफ़ी ज़बरदस्त इसमें बन रहा है और अभी बात करें तो 96% बाय, 3% सेल और 1% होल्ड करने का सजेशन।
एंड इसके फाइनेंशियल को चेक करें तो गाइस फाइनेंशियल से ही रिलेटेड वो न्यूज़ है, वो न्यूज़ क्या है वो इस वीडियो के थ्रू आपको पता चलेगी। एंड इसके रेवेन्यू की बात करें तो रेवेन्यू आप खुद देख सकते हैं कितना ज़बरदस्त ग्रोथ यहाँ पर आपको दिख रहा है, और जो कि आप यहाँ से मार्च में यहाँ जून में डिक्लाइन हुआ जस्ट because of की जो पैंडेमिक में लॉकडाउन हो गया था, जिसकी वजह से यहाँ पर डाउनफॉल आपको देखने को मिला है। एंड इसके अलावा सितंबर की बात करें काफ़ी बड़ा यहाँ पर jump, even more than double यहाँ पर जंप आपको दिख रहा है। और उसके बाद अगर बात करें दिसंबर की तो मोटा जंप यहाँ पर भी आपको दिख रहा है। अगर अभी वेट है तो ऑफकोर्स जो कि मार्च क्वार्टर के रिजल्ट का वेट है। एंड नेट प्रॉफिट की बात करें तो नेट प्रॉफिट में अगर जो सितंबर का क्वार्टर है वो काफ़ी अच्छे खासे प्रॉफिट के साथ निकला था, बड़ा प्रॉफिट इसमें अर्न किया था। एंड जो दिसंबर में ऑफ कोर्स जो कि टोटली अभी हल्का सा यहाँ पर जो कि डाउनफॉल देखने को मिल रहा है, इवन लॉस में था totally. And earning per share की बात करें तो अर्निंग पर शेयर में भी सेम सिचुएशन है जो कि आपको नेट प्रॉफिट में दिख रही है। जो सितंबर क्वार्टर था उसमें अर्निंग पर शेयर में काफ़ी इंप्रूवमेंट इवन जो कि काफ़ी अच्छा खासा इसमें जो कि अर्न हुआ था। एंड दिसंबर क्वार्टर की बात करें तो ऑफकोर्स यहाँ पर जो कि ऑलमोस्ट इक्वलेंट ही था। और अभी देखना है तो ऑफकोर्स जो कि मार्च क्वार्टर का रिजल्ट कैसा रहेगा वो डिपेंड करता है अभी। एंड अगर बात करें यहाँ पर होल्डिंग की तो 75% यहाँ पर प्रमोटर होल्डिंग है। एंड पब्लिक होल्डिंग की बात करें तो अराउंड 23.5% पब्लिक होल्डिंग है। और इसका अगर फॉरेन इन्वेस्टर्स की बात करें तो फॉरेन इन्वेस्टर्स जो कि एंट्री ले चुके हैं और एक बड़ा अमाउंट यहाँ पर ऑलरेडी जो कि होल्ड कर चुके हैं। 0.9% यहाँ पर फॉरेन इन्वेस्टर्स की होल्डिंग ऑलरेडी हो चुकी है। अगर बात करें इसमें जो कि म्यूचुअल फंड की बात करें तो म्यूचुअल फंड ने जो दिसंबर में यहाँ पर जो कि होल्डिंग है वो इंक्रीज की है। एंड बात करें फॉरेन इन्वेस्टर्स की तो यहाँ पर होल्डिंग इंक्रीज हुई है, तो ये काफ़ी मोटा इंक्रीमेंट आपको देखने को मिल रहा है। सो गाइज यहाँ पर आप खुद देख सकते हैं कि म्यूचुअल फंड ने यहाँ पर एंट्री ले ली है, फॉरेन इन्वेस्टर्स ने यहाँ पर एंट्री ले ली है। इससे पहले की बात करें तो सिर्फ पब्लिक और प्रोमोटर्स ही यहाँ पर जो कि होल्डिंग के लिए बैठे हुए थे, बट यहाँ पर अगर यहाँ पर फॉरेन इन्वेस्टर्स ने यहाँ पर एंट्री ले ली, it means कि चीज़ें काफ़ी बेटर होने वाली हैं। तो चीज़ें काफ़ी बेटर हैं। इवन अभी एट प्रेजेंट अगर बात करें तो अपार्ट फ्रॉम that एक चीज़ आपको देखने को मिलेगी पीएस में, मीन्स कि इसी इंडस्ट्री से रिलेटेड जो कंपनियां हैं जो कि Alok industry, Page Industries, KPR mill, Welspun India, Trident, जो कि कितने ऊपर ऊपर गए हुए हैं। इवन इनकी मार्केट कैपिंग देखें तो आप खुद देख सकते हैं पेज इंडस्ट्रीज जो कि जो कि 33,000 CR इसमें यहाँ पर मार्केट कैपिंग है। और अगर कंपैरिजन करें इसका Alok Industries के साथ तो 10,000 करोड़ जो कि ऑलरेडी इसकी मार्केट कैपिंग है ऑलरेडी। एंड इसके अलावा इसके बावजूद यहाँ पर जो कि आप प्राइस डिफरेंस आप खुद देख सकते हैं कि कितना डिफरेंस यहाँ पर नज़र आ रहा है, जो कि ऑलमोस्ट 1/3 ऑलरेडी इसके पास मार्केट कैपिंग है, जो कि दूसरे नंबर पर जो कि आलोक इंडस्ट्री आता है। इवन आफ्टर अगर मार्केट कैपिंग की अगर KPR मिल से कंपैरिजन करें तो यहाँ पर काफ़ी ऊपर है इवन Alok Industries की बात करें तो। अगर वेल्सपन की बात करें तो जिसका प्राइस 77 रुपीज़ है, यहाँ पर काफ़ी ऊपर इवन जो कि Alok Industries नज़र आ रहा है। अगर ट्राइडेंट की बात करें तो यहाँ पर ट्राइडेंट को भी बीट कर रहा है। सो गाइज अगर छोड़ दें पेज इंडस्ट्रीज को तो यहाँ पर सेकंड नंबर पे Alok Industries का नाम आता है। तो गाइज अभी चीज़ें काफ़ी बेटर होने के चांसेस हैं इवन Alok Industries की बात करें। और इसका जो फाइनेंशियल रिजल्ट जो कि एक मीटिंग है, उस मीटिंग में फाइनेंशियल रिजल्ट भी अनाउंस होना है। तो गाइज अभी ये कब अनाउंस होना है वो देख लेते हैं। तो गाइज ये लेटर ऑलरेडी आ चुका है Alok Industries से, जो कि बोर्ड मीटिंग होनी है जिसमें कंसिडर किया जाएगा उसका क्वार्टरली और जो ऑडिटेड फाइनेंशियल रिजल्ट जो कि ईयर एंड में जो as on 31 March 2021। So guys ये देखिए, the board of directors of the company is scheduled to be held on Monday April 19, 2021 inter alia to consider and approve the standalone and consolidated audited financial results of the company for the quarter and financial year ended March 31st 2021। So guys जो ये 19 तारीख को जो ये मीटिंग होगी इसमें जो मार्च क्वार्टर के का रिजल्ट जो ऑडिटेड फाइनेंशियल रिजल्ट अनाउंस होगा, देखना अभी बाकी है कि इसका रिजल्ट कैसा रहता है। और चीज़ें अगर इसमें कुछ चीज़ें स्टेबल हुई और इसका जो रिजल्ट है जो कि इसके फेवरेबल हुआ, then ये काफ़ी हड़कंप मचाने वाला है मार्केट में, काफ़ी ऊपर जाने वाला है। सो गाइज अभी इसको ले सकते हैं, थोड़ा थोड़ा करके इकट्ठा कर सकते हैं। ऑलरेडी म्यूचुअल फंड की बात करें या फिर फॉरेन इन्वेस्टर्स की बात करें तो ऑलरेडी एंट्री ले चुके हैं और एक अच्छा खासा इसमें प्रॉफिट आपको मिल सकता है। सो गाइज इसको ट्राई करें, अभी ले थोड़ा थोड़ा करके इकट्ठा कर लें, अभी भी मौका है, क्योंकि जो अभी सेंटीमेंट इसका 96% बाय करने का बन रहा है। सो गाइज ट्राई कर सकते हैं, एक बंडल ऑफ शेयर इकट्ठे कर लें ताकि आपको इन फ्यूचर एक बड़ा सा प्रॉफिट आपको मिल सके। So once again thanks lot for watching this video. So please take care, please like, comment, share and subscribe. Thank you, take care.